नमस्कार, इस चैनल में आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में 2023 एसएससी जीडी EXAMS का रीजनिंग के ऊपर कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो अपकमिंग SSC GD EXAMS के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि इसी टाइप को क्वेश्चन को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए तीन फिगर है और यहाँ पर लास्ट फिगर के टॉप में देखिए क्वेश्चन मार्क। तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम फर्स्ट फिगर को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट फिगर में देखिए ऊपर में ट्वेंटी यहाँ पर 17 और 221 है। तो इन तीनों नंबर्स के अंदर रिलेशन क्या होगा, देखिए पहले 26 के साथ ये 17 को मल्टीप्लाई करना है करके यहाँ पर अगर इसको 2 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए काटेंगे तो 13 हो जाएगा। 13 into seventeen is equal to यहाँ पर हो जाएगा 221, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करके 2 से अगर डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर ये नंबर आ जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है। मिडिल फिगर में भी सेम हो जाएगा। देखिए 28 मल्टीप्लाइड बाई 19 करना है, डिवाइडेड बाई 2 करना है, तो मतलब क्या होगा, देखिए 14 हो जाएगा। यहाँ पर 14 into nineteen is equal to यहाँ पर हो जाएगा 266, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, देखिए क्वेश्चन मार्क के साथ 31 को मल्टीप्लाई करना है करके इसको 2 से डिवाइड कर देना है, यहाँ पर 217 आना चाहिए, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, देखिए यहाँ पर question mark multiplied by 31 is equal to 217 multiplied by 2 हो जाएगा। Then question mark is equal to 217 multiplied by 2 divided by 31, ठीक है। 217 को 31 से अगर काटेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 7, 7 multiplied by 2 is equal to 14 हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह यहाँ पर 14 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक रिपीटेड सीरीज का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, इसी टाइप को क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले काउंट करना होगा यहाँ पर कितना नंबर ऑफ लेटर्स होगा। देखिए काउंट करेंगे तो यहाँ पर 20 नंबर ऑफ लेटर्स होगा। तो 20 को अगर ब्रेक करेंगे तो 5 मल्टीप्लाइड बाई 4 मतलब 5 का ग्रुप बन सकता है और 4 का ग्रुप बन सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम 5 का ग्रुप बनाएंगे, अगर नहीं होगा तो यहाँ पर 4 का ग्रुप बनाएंगे। देखिए 5 लेटर्स लेके एक एक पार्ट को हम डिवाइड कर लेंगे, 1 2 3 4 5 यहाँ तक, 1 2 3 4 5 यहाँ तक, उसके बाद 1 2 3 4 5 यहाँ तक और यहाँ पर 5, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले इस ग्रुप में देखिए पी ई आर है, ठीक है, पी ई आर है इस ग्रुप में। इस ग्रुप में देखिए यहाँ पर सिर्फ ई आर है, तो यहाँ पर अगर पी लिख देंगे तो पी ई आर हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ई है, तो मतलब यहाँ पर अगर आर लिखेंगे तो ई आर हो जाता है लास्ट दो लेटर, और यहाँ पर अगर पी लिख देंगे तो देखिए यहाँ पर ग्रुप बन गया P A P E R, paper बन गया, ठीक है, पेपर बन गया। यहाँ पर भी अगर ए लिख देंगे तो पेपर बन जाता है, यहाँ पर भी पेपर बन जाता है, यहाँ पर पी ए लिखेंगे तो पेपर बन जाएगा और यहाँ पर भी P A P E R, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर पेपर का ग्रुप बन गया। तो यहाँ पर आंसर क्या आएगा, देखिए आंसर आ जाएगा ए ई P A, उसके बाद ए पी पी आर, ठीक है। तो मतलब A E P double A double P R यहाँ पर हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, अगर 64 divided by 14 is equal to 10 है, 26 divided by 11 is equal to 14 है, 92 divided by 22 is equal to 14 है, तो यहाँ पर 76 divided by 17 is equal to क्या होगा, वही पूछा गया है क्वेश्चन में। 64 divided by 14 is equal to 10 कैसे आएगा, देखिए 64 का 6 प्लस 4 करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा 10, ठीक है। उसके बाद 14 का 1 प्लस 4 करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा 5, ठीक है। तो 10 से अगर 5 माइनस करेंगे तो 5 आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर 10 है, मतलब इसके साथ मल्टीप्लाइड बाई 2 कर देंगे तो 10 आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। यहाँ पर भी सेम करना है, देखिए 26 का 2 प्लस 6 करेंगे करके माइनस यहाँ पर 11 का 1 प्लस 1 माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर 8 minus two is equal to six हो जाएगा। 6 के साथ अभी मल्टीप्लाइड बाई अगर 2 करेंगे तो 12 आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अभी यहाँ पर आंसर क्या आएगा, देखिए 76 का 7 प्लस 6 करना है करके यहाँ पर माइनस 17 का 1 प्लस 7 करना है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए 7 plus six is equal to thirteen minus eight is equal to five आ जाएगा। तो 5 के साथ अभी मल्टीप्लाइड बाई 2 करना है तो यहाँ पर हो जाएगा 10, तो मतलब 76 divided by 17 is equal to 10 हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर एक डाइस का क्वेश्चन है, यहाँ पर अभी हमें बोलना है कि 3 के ऑपोजिट में कौन सा नंबर आएगा। देखिए बहुत ही आसान क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पर देखिए 3 के साथ 6 जोड़ेंगे तो 9 आ जाएगा, 6 के साथ 5 जोड़ेंगे तो 11 आएगा, 5 के साथ 3 जोड़ेंगे तो 8 आ जाएगा। यहाँ पर हमें 7 लाना है, ठीक है, 7 बनाना है, मतलब यहाँ पर दो नंबर को जोड़ने से यहाँ पर 7 आना चाहिए, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो मतलब यहाँ पर 3 के ऑपोजिट में कौन सा नंबर होने से यहाँ पर 7 आएगा, यहाँ पर अगर 3 के साथ 4 जोड़ेंगे तो 7 आ जाएगा। वैसे ही यहाँ पर 5 के साथ अगर 2 जोड़ेंगे तो 7 आ जाएगा, 6 के साथ अगर 1 जोड़ेंगे तो यहाँ पर भी 7 आ जाएगा। तो मतलब 3 के ऑपोजिट में 4 एंड 4 के ऑपोजिट में 3 आ जाएगा, 5 के ऑपोजिट में 2, 2 के ऑपोजिट में 5 एंड 6 के ऑपोजिट में 1, 1 के ऑपोजिट में 6, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर हो जाएगा 4 करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर एक नंबर सीरीज है, लास्ट में देखिए क्वेश्चन मार्क, तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर आएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर्स है इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले 23 है, उसके बाद देखिए 22 है, मतलब यहाँ पर माइनस वन हुआ है। उसके बाद अभी 22 से 44 देखिए मल्टीप्लाइड बाई 2 हुआ है, ठीक है। 22 के साथ अगर मल्टीप्लाइड बाई 2 करेंगे तो 44 आएगा। उसके बाद 44 से 41 मतलब यहाँ पर माइनस थ्री हुआ है।
41 के साथ अगर मल्टीप्लाइड बाई 4 करेंगे तो 164 हो जाएगा नेक्स्ट, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, देखिए यहाँ पर एक बार माइनस एक बार मल्टीप्लिकेशन, एक बार माइनस एक बार मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो ऑब्वियसली अभी माइनस हो जाएगा। माइनस कौन सा नंबर होगा, देखिए यहाँ पर पहले वन, उसके बाद टू, उसके बाद थ्री, उसके बाद फोर, मतलब अभी माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब वन सिक्स फोर से माइनस फाइव करना है तो यहाँ पर हो जाएगा one five nine, one fifty nine हो जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर हमें बोलना है कि कितना नंबर ऑफ स्क्वायर्स होगा इस फिगर के अंदर। देखिए सबसे पहले हम ब्लैक लाइन को देखेंगे। देखिए ये जो स्क्वायर है ये एक स्क्वायर है, ऐसे ही ब्लैक लाइन में देखिए यहाँ पर एक, मिडिल में एक, यहाँ पर एक और यहाँ पर एक, मतलब फाइव नंबर ऑफ स्क्वायर्स है तो फाइव लिख देंगे। प्लस इसके साथ देखिए यहाँ पर मिडिल में ये रेड बॉर्डर को देखिए, रेड स्क्वायर को देखिए, यहाँ पर मिडिल में, सबसे मिडिल में देखिए एक दो तीन चार और ये बड़ा वाला एक, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर पांच हो जाएगा फिर से। प्लस इसके साथ ही और कहाँ पर है, और भी है इसके अंदर। देखिए ये जो स्क्वायर है, ये जो स्क्वायर है, ये एक स्क्वायर है, ठीक है, ये एक स्क्वायर है, उसके बाद ये एक स्क्वायर है, ठीक है, ये एक स्क्वायर है, उसके बाद देखिए यहाँ पर ये एक स्क्वायर है, ये एक स्क्वायर, उसके बाद यहाँ पर ये एक स्क्वायर है, मतलब कितना हो गया एक दो तीन चार। तो यहाँ पर प्लस फोर करना है तो इसके अंदर फोर्टी नंबर ऑफ स्क्वायर्स हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, अगर 92 star 24 is equal to 34 है, 56 star 18 is equal to 19 है, तो यहाँ पर 79 star 37 is equal to क्या होगा, वही पूछा गया है क्वेश्चन में। 92 star 24 is equal to 34 कैसे आएगा, देखिए 92 से अगर पहले 92 से 24 को माइनस करेंगे तो 68 आ जाएगा। अभी देखिए 68 को अगर 2 से डिवाइड करेंगे तो 34 आ जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। यहाँ पर भी सेम है, देखिए 56 माइनस एटीन करना है तो यहाँ पर हो जाएगा 38, 38 को 2 से डिवाइड करना है तो 19 आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद 79 star 37 is equal to क्या होगा, 79 से 37 को माइनस करना है तो यहाँ पर हो जाएगा 42, 42 को अगर 2 से डिवाइड करेंगे तो 21 आ जाएगा, मतलब 79 star 37 is equal to 21 हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन को देखिए, fifth December 2013 Nandini and Dev anniversary celebrate करता है जो थर्सडे था। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि 2017 में एनिवर्सरी का दिन कौन सा होगा। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, यहाँ पर फिफ्थ दिसंबर फिफ्थ दिसंबर 2013 कौन सा दिन है, थर्सडे है।
थर्सडे है, ठीक है। अभी यहाँ पर 2017 में एनिवर्सरी का दिन कौन सा होगा वही पूछा गया है। मतलब एनिवर्सरी का डेट तो चेंज नहीं होगा, डेट वही रहेगा, मतलब यहाँ पर फिफ्थ फिफ्थ दिसंबर ही रहेगा। फिफ्थ दिसंबर 2017 कौन सा दिन होगा वही पूछा गया है। तो देखिए फिफ्थ दिसंबर 2013 यहाँ पर थर्सडे था, तो 2013 लीप ईयर नहीं है। उसके बाद फिफ्थ दिसंबर 2014 कौन सा दिन होगा, देखिए 2014 भी लीप ईयर नहीं है, तो इसलिए यहाँ पर प्लस वन डे आगे जाना है, मतलब थर्सडे के एक दिन बाद जो दिन आएगा वो हो जाएगा फिफ्थ दिसंबर 2014 का दिन। मतलब थर्सडे के बाद यहाँ पर होता है फ्राइडे, ठीक है, फ्राइडे हो जाएगा। उसके बाद फिफ्थ दिसंबर 2015 कौन सा दिन होगा, 2015 भी लीप ईयर नहीं है, इसलिए फ्राइडे के साथ प्लस एक दिन करना है, मतलब प्लस एक करेंगे तो सैटरडे हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ दिसंबर फिफ्थ दिसंबर 2016 यहाँ पर कौन सा दिन आएगा, देखिए फिफ्थ दिसंबर 2015 से फिफ्थ दिसंबर 2016 एक साल है, एक साल के अंदर कितना ऑड डे होगा। देखिए जनरल ईयर में जनरली एक ऑड डे होता है एंड लीप ईयर में दो ऑड डे होता है। लीप ईयर में दो ऑड डे क्यों होता है, फेब्रुअरी मंथ फेब्रुअरी मंथ यहाँ पर 29 डेज में होता है और जनरल ईयर में फेब्रुअरी मंथ फेब्रुअरी मंथ कितना दिनों में होता है, 28 डेज में होता है। इस यहाँ पर देखिए एक दिन है, एक दिन एक्स्ट्रा है और जनरल ईयर में जनरली एक ऑड डे होता है, तो मतलब यहाँ पर इसलिए यहाँ पर दो ऑड डे हो गया है, ठीक है। तो 2016 यहाँ पर लीप ईयर है, तो यहाँ पर फिफ्थ दिसंबर 2015 से फिफ्थ दिसंबर 2016 का अंदर फरवरी आ जाता है, इसलिए यहाँ पर एक और डे एक्स्ट्रा हो जाएगा। मतलब यहाँ पर सैटरडे के साथ प्लस टू करना है तो सैटरडे के दो दिन बाद हो जाएगा मंडे, ठीक है, मंडे हो जाएगा फिफ्थ दिसंबर 2016 का डेट। तो फिफ्थ दिसंबर 2017 कौन सा दिन आएगा, इसके साथ प्लस वन करना है क्योंकि 2007 भी लीप ईयर नहीं है, जनरल ईयर है, तो मतलब फिफ्थ दिसंबर 2017 हो जाएगा ट्यूसडे, ठीक है। तो मतलब 2017 में नंदिनी एंड देव का एनिवर्सरी का दिन हो जाएगा ट्यूसडे, ठीक है। समझ में आ गया। इस वीडियो में किसी भी क्वेश्चन को अगर समझने में कोई दिक्कत हो तो आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, मैं कोशिश करूंगा उस क्वेश्चन को आपको फिर से समझाने का। वीडियो को अच्छा लगे तो जरूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट टाइम इस टाइप का और भी वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतने ही, फिर मिलेंगे।